Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपको एक शानदार कंपनी के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसने अपने निवेशकों को ओवर the year बहुत बड़ा पैसा बना के दिया और आगे भी ये पैसा बना के देते रहने का दमखम रखता है। ये एक केमिकल स्टॉक है। मैंने इसमें अपने वीडियो के माध्यम से आपको कई बार बताया है कि आप इसमें अपनी पोजीशन बनाइए। यह एक प्योर मल्टीबैगर शेयर है लॉन्ग टर्म के लिए और अच्छी खासी इसमें रैली जारी है, तो लॉन्ग टर्म के लिए आप इसे वो ऐड कर सकते हैं पोर्टफोलियो में। कर रहा हूँ दिग्गज केमिकल स्टॉक के बारे में जिसका नाम स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, DEEPAK nitrite. एक स्पेशलिटी केमिकल और कमोडिटी केमिकल का ये मिश्रण वाली कंपनी है और वाटर कंटामिनेशन के लिए भी केमिकल बनाती है। बेहतरीन कंपनी है और आइसोप्रोपाइल बनाने वाली ये कंपनी है जिससे इसको सैनिटाइजर के यूज में आती है और इसका अच्छा खासा इसको बेनिफिट इस क्वार्टर के रिजल्ट में भी आपको मिल सकता है दोस्तों। Stock B S E N S E दोनों में ही लिस्टेड जैसा आप जानते हैं और ये एक पुरानी कंपनी, लगभग 50 साल हो चुके हैं इस पुरानी कंपनी को। तो आइए देखते हैं इसने आज मतलब 5 अगस्त को कैसा कारोबार किया है। तो आज एन एस ई पे करीब करीब आप देख सकते हैं एक दशमलव छः आठ परसेंट की तेज़ी रही है, करीब करीब दस रुपये के ऊपर तेज़ था। छः सौ चालीस रुपये एडजस्टेड क्लोजिंग प्राइस है। प्रीवियस क्लोज 630, आज जो ओपन जो हुआ था वो 635 पे, दिन का जो हाई वो छः सौ उनचास रुपये के आसपास, वहीं जो दिन का लो है वो छः सौ उनतीस रुपये के आसपास देखा जा रहा है इस स्टॉक के अंदर। ये कितना गजब का स्टॉक है दोस्तों, यदि आपने इसमें अपना पैसा लगाया और रख लिया 10 से 15 साल तो करोड़पति बना के छोड़ेगा दोस्तों। दिग्गज स्टॉक है, लॉन्ग टर्म के लिए बिल्कुल आप चूकना नहीं दोस्तों। इसीलिए मैं रिपीटेड वीडियो बनाता हूं ताकि आप इसे अपने पोर्टफोलियो में जरूर ऐड कीजिए। आइए इसके रिटर्न की प्रोफाइल देखते हैं किस प्रकार से अपने निवेशकों को अब तक रिटर्न कमा के दिया। तो आज 5 अगस्त को बीएसई पे करीब एक दशमलव छः सात परसेंट की तेजी देखी जा रही है स्टॉक के अंदर। वहीं बीते एक वीक में DEEPAK nitrite लिमिटेड ने चार दशमलव चार छः परसेंट के रिटर्न दिए हैं। एक महीने में स्टॉक ने 33.89% के शानदार रिटर्न दिए। 2020 के अंदर इकहत्तर दशमलव नौ चार परसेंट का रिटर्न कमा के दिया है। वहीं इसने एक साल में शानदार 131% रिटर्न दे के आपके पैसे को लगभग ढाई गुना कर दिया दोस्तों। तीन साल में इस दिग्गज स्टॉक ने निवेशकों को दो सौ तिरासी परसेंट का रिटर्न दिया। वहीं इसने 10 साल में आपको जो दिए हैं रिटर्न वो है शानदार और एक मल्टी बैगर रिटर्न तीन हज़ार दो सौ सैंतीस परसेंट के रिटर्न दे के आपके पैसे को लगभग लगभग साढ़े तैंतीस गुना किया है इस स्टॉक ने बीते 10 साल में। तो इस टाइप का ये स्टॉक है, तो आप इसे अपने पोर्टफोलियो में ऐड कीजिए लॉन्ग टर्म के लिए, अच्छा खासा आपको पैसा जरूर बना के दे सकता है। ये दिग्गज स्टॉक है और कोई भी कमी नहीं स्टॉक के अंदर। आज 5 अगस्त को जो एनएसई पे क्लोजिंग हुई आप देख सकते हैं करीब छः सौ चालीस रुपये के आसपास, जिसमें वॉल्यूम ट्रेड हुए हैं छः सौ बहत्तर, सॉरी इस जो वॉल्यूम ट्रेड हुए हैं छः लाख बहत्तर हज़ार चार सौ तिरासी के। वहीं जो स्टॉक की जो फेस वैल्यू आप देख सकते हैं दो रुपये की, बावन वीक क्लोज दो सौ सात रुपये का है, बावन वीक जो हाई है वो छः सौ तिहत्तर रुपये का है। तो लगातार स्टॉक अच्छा प्रदर्शन करके दिखा रहा है आपको। लॉन्ग टर्म के लिए यदि आपने इसको ऐड किया तो कोई दो राय नहीं है, आपका पैसा बनना बिल्कुल फिक्स है।
यहाँ भी आप देख सकते हैं बीते एक साल में करीब करीब एक सौ इकतीस परसेंट के रिटर्न दिए। कमोडिटी केमिकल बनाने वाली कंपनी है, मार्केट कैपिटल आठ हज़ार सात सौ छप्पन करोड़ का एक मिड कैप का स्टॉक है दोस्तों। तो लगातार अच्छा प्रदर्शन किया है और आगे भी करेगा, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और सैनिटाइजर के लिए आइसोप्रोपाइल भी बना रहा है, तो अच्छा खासा ये प्रदर्शन करेगा और लगातार अपनी कैपेसिटी को बढ़ाता चला रहा है। दहेज में इसने एक बहुत बड़ा प्लांट लिया है ताकि इसने अपनी कैपेसिटी को बढ़ा सके। आइए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं दोस्तों। तो प्रमोटर के पास जो होल्डिंग है 45.69 की, F I I eleven point four eight percent है, म्यूचुअल फंड 12.74% और इंश्योरेंस कंपनियां जो इसमें है वो 0.74% है। नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के पास जो होल्डिंग है 29.28% की, वहीं अदर डी I I इसमें 0.34% का स्टेक रखते हैं DEEPAK NITRITE के स्टॉक के अंदर। मेजोरिटी शेयर होल्डर जो इस स्टॉक में हैं दोस्तों वो हैं आप देख सकते हैं प्रमोटर और प्लस मोटर होल्डिंग नन, मतलब गिरवी रखे शेयर की कोई समस्या नहीं है। म्यूचुअल फंड की 16 स्कीमों ने इसमें बारह दशमलव सात चार परसेंट की होल्डिंग ले रखी, एफ I I की 96 स्कीमों ने 11.48% का होल्डिंग ले रखा है। Promoter with highest holding Deepak Chamanlal Mehta के पास 16.4% की होल्डिंग है। हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर जो है वो रिलायंस ट्रस्टी के पास 5.04% की होल्डिंग देखी जा रही है दोस्तों। हम आप जैसे जो रिटेल निवेशक हैं दोस्तों, जिसे आप कहते हैं इंडिविजुअल इन्वेस्टर या रिटेल निवेशक, हम आप जैसे आम निवेशक, वो भी इसमें 20% से ज़्यादा की होल्डिंग रखते हैं। तो लगातार इसने अच्छा प्रदर्शन किया। यदि आप लॉन्ग टर्म के लिए पोर्टफोलियो बना रहे हैं तो इस दिग्गज केमिकल स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में दोस्तों ऐड कीजिए, आप बड़ा पैसा बना के दे सकता है आपको ये।